Provisional diagnosis का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Provisional diagnosis का मतलब होता है अस्थायी निदान, अनंतिम निदान या प्रारंभिक निदान। अब इन सब का मतलब क्या होता है थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, वो डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर जब उसके लक्षण देखकर और उस हिसाब से उसका पता लगाता है कि इसको क्या बीमारी हो सकती है और उस बीमारी के हिसाब से उसको दवाई दे देता है और उसका कुछ टेस्ट लिख देता है कि आपको ये ये टेस्ट करवाने हैं। तो जो टेस्ट होने से पहले तक जो भी डॉक्टर ने जिस बीमारी का पता लगाया या डॉक्टर को लगा कि ये बीमारी हो सकती है तो उसको Provisional diagnosis कहते हैं। और जब टेस्ट हो जाता है, टेस्ट का रिजल्ट आ जाता है, तो उसके बाद जो है वो फाइनली कंफर्म हो जाती है कि ये इस व्यक्ति को ये बीमारी है या ये कंडीशन है, ये दिक्कत है, तो उसी को Provisional diagnosis कहा जाता है। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि निमोनिया का एक अस्थायी निदान दिया गया, लेकिन एक एक्सरे इसकी पुष्टि करेगा, कंफर्म करेगा, यानी कि डॉक्टर को उसकी हालत देखकर लगा कि उसे निमोनिया हो सकता है, पर एक्सरे करने के बाद ही वो कंफर्म होगा, तो ये अभी Provisional diagnosis है। तो आप कहेंगे a provisional diagnosis of pneumonia was given but an X-ray will confirm it. या अगर आप ये कहना चाहें कि पहले परामर्श के बाद रोगी को साइनस संक्रमण का अस्थायी निदान दिया गया, यानी कि जो पहले बार डॉक्टर से कंसल्ट किया गया तो उसे लगा कि उसे साइनस इन्फेक्शन हो सकता है, पर टेस्ट के बाद ही कंफर्म होगा, तो आप कह सकते हैं after the first consultation the patient was given a provisional diagnosis of a sinus infection.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।